चंद मिनटों की इस करतूत ने रातों रात दिल्ली के एक कारोबारी को बर्बाद कर दिया। उसे करोड़ों रुपए का नुकसान हो गया। पूर्वी दिल्ली के गांधीनगर मार्केट की एक गली में कैद हुआ ये सीसीटीवी फुटेज न तो कोई चोरी या लूटपाट की है और न ही डकैती या फिर ऐसी ही किसी दूसरी वारदात की, बल्कि यह फुटेज है रात के अंधेरे में दिल्ली के लोगों को बर्बाद करने की सुपारी उठा रखने वाले उन सनकी बदमाशों की जो कभी मकानों में, कभी दुकानों में और कभी-कभी गाड़ियों में आग लगा जाते हैं। और जब तक लोगों को आग का पता चलता है, लोग बर्बाद हो चुके होते हैं। और यह मामला भी कुछ ऐसा ही है। यहां दो बदमाश रहस्यमयी तरीके से कपड़ों के गोदाम को आग के हवाले करते हुए सीसीटीवी कैमरे में कैद हुए हैं। ये तस्वीरें छब्बीस और सत्ताईस मार्च की दरमियानी रात की हैं। इत्तेफाक से सीसीटीवी कैमरे की घड़ी खराब है, लेकिन अंधेरा देखकर ये समझना मुश्किल नहीं कि वाकया आधी रात का ही है। रात को पहले यहां एक बाइक पर दो लोग संदिग्ध तरीके से घूमते हुए नजर आते हैं। असल में ये लोग अभी गोदाम में आग लगाने से पहले इलाके की अच्छी तरह रेकी कर रहे हैं ताकि उनका वार खाली न जाए। और फिर कुछ देर इधर उधर भटकने के बाद वो अपने टारगेट यानी कपड़े के गोदाम के ठीक सामने आकर खड़े हो जाते हैं। अंधेरे और नकाब की वजह से उनका चेहरा तो साफ साफ नजर नहीं आता, लेकिन बाइक की हेडलाइट की रोशनी से इतना तो पता चल ही जाता है कि यहां इस शैतानी हरकत के लिए इस वक्त दो लोग मौजूद हैं। इनमें एक बाइक रोककर सड़क पर इंतजार करने लगता है, जबकि दूसरा शख्स बाइक से नीचे उतरकर अपने काम में लग जाता है। अंधेरे में ही वो गोदाम के गेट पर पहले डीजल या पेट्रोल जैसी कोई ज्वलनशील पदार्थ डालता है और फिर माचिस मारकर वहां से भाग निकलता है। ध्यान से देखिए कैसे तेल में आग लगते ही वो तेजी से भड़कती है और आग लगाने वाला शख्स जान बचाकर अपनी बाइक तक पहुंचता है और दूसरा शख्स फौरन ही बाइक स्टार्ट कर तेजी से भगा ले जाता है। और जब तक गहरी नींद सो रहे लोगों को इस आग का पता चलता है, आग लगाने वाले बदमाश दूर जा चुके होते हैं।
पूरी दुकान है चार मंजिला, वो पूरी तरीके से जलकर खाक हो गई है। कपड़े की ये दुकान बताई जा रही है, चारों फ्लोर पे कपड़े रखे हुए थे और इस वजह से आग लगने के बाद काफी तेजी से ये आग फैली, जिसने ग्राउंड फ्लोर से होते हुए पूरे चार मंजिल इमारत को अपने जद में ले लिया और उसके बाद आग काफी तेजी से फैल गई।
गनीमत इस बात की रही कि इस हादसे में कोई भी हताहत नहीं हुआ, लेकिन करोड़ों रुपए के नुकसान का अंदाजा जताया जा रहा है।
delhi police और फायर ब्रिगेड को इस आग की खबर सत्ताईस मार्च की सुबह करीब चार बजे लगी। दमकल की दस गाड़ियों ने आग बुझाने का मिशन शुरू किया और घंटों की मशक्कत के बाद इस पर काबू पाया गया। फायर ऑफिसर ने बताया कि आग ग्राउंड फ्लोर से लगी और चौथी मंजिल तक पहुंच गई। हालांकि बाद में जब लोगों ने आसपास के सीसीटीवी कैमरों के फुटेज खंगाले तो उन्हें ये तस्वीरें नजर आईं।
चौकीदार ने फ़ोन किया, हमारा सायरन बजा, हम भाग के आए, फिर देखे यहाँ दमकल की गाड़ी यहाँ आई हुई थी और ये चौथी आग लगी है। दो एक दो महीना पहले यहाँ लगी थी, सामने दुकान में लगी थी, फिर यहाँ लगी है।
कौन इस तरीके से आग लगाता है? सीसीटीवी में कौन नजर आ रहा है?
सीसीटीवी में नज़र आ रहे, वो तो पुलिस बताएगी कौन है कौन नहीं, देख करके।
फिलहाल पुलिस ने इस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर मामले की छानबीन शुरू कर दी है। दुकान मालिक गगन ने पुलिस को बताया है कि अब से करीब चार महीने पहले इसी तरह उनके रिश्तेदार की दुकान में भी आग लगाने की कोशिश हुई थी और अब ये वारदात हुई है। वैसे आपको बता दें कि दिल्ली में ये अपनी तरह का कोई पहला मामला नहीं है, बल्कि आग लगाने की ऐसी वारदात इससे पहले भी दिल्ली के अलग अलग कोनों से कई बार सामने आ चुकी है। कुछ मामलों में आग लगाने वाला एक ही गैंग कई जगहों पर लोगों की संपत्तियों को खाक करता हुआ नजर आया है।